नमस्कार दोस्तों, मैं अरशद आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Arshad sir GK में। इतिहास महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज प्रश्न नंबर हम लोग 131 से देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, दीन इलाही को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू कौन था? दीन इलाही को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू कौन था? ऑप्शन ए मान सिंह, या ऑप्शन बी टोडरमल, या ऑप्शन सी बीरबल, या ऑप्शन डी भगवान दास। आपको बताना है दीन इलाही को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू कौन था? तो दीन इलाही धर्म को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू बीरबल। कौन थे? बीरबल थे। याद रखिएगा, बीरबल का असली नाम महेश दास। इन्होंने ही केवल दीन इलाही धर्म को स्वीकार किया था। चलिए प्रश्न नंबर 132 का उत्तर बताना है आपको। दीन इलाही अकबर की मूर्खता का प्रतीक था, ना कि उसकी बुद्धिमत्ता का। यह टिप्पणी किसने की थी? आपको बताना कि किस इतिहासकार ने टिप्पणी किया है कि दीन इलाही अकबर की मूर्खता का प्रतीक था, ना कि उसकी बुद्धिमत्ता का। ऑप्शन ए विंसेंट स्मिथ, या ऑप्शन बी स्टैनली लेनपुल, या ऑप्शन सी आरपी त्रिपाठी, या ऑप्शन डी श्रीराम शर्मा। बताना है किसके द्वारा टिप्पणी किया गया कि दीन इलाही अकबर की मूर्खता का प्रतीक था, ना कि उसकी बुद्धिमत्ता का। तो यह टिप्पणी विंसेंट स्मिथ के द्वारा किया गया है। इन्होंने लिखा है कि दीन इलाही अकबर की मूर्खता का प्रतीक था, ना कि उसकी बुद्धिमत्ता का। चलिए प्रश्न संख्या 133 का उत्तर बताना है। अब मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? यहाँ देखिए ऑप्शन आपको बताना है देखकर। मुगल सम्राट कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? यहाँ बनाते लिखा तो ये गलत लिखा है, बजाते थे आपको याद रखना है। तो ऑप्शन ए सितार, या ऑप्शन बी पखावज, या ऑप्शन सी बीड़ा, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? हालांकि औरंगजेब के शासनकाल में संगीत पर प्रतिबंध लगा हुआ था, लेकिन स्वयं औरंगजेब को संगीत से प्यार था और इसलिए औरंगजेब बीड़ा बजाते थे। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही है। चलिए प्रश्न संख्या 134 का उत्तर बताना है। निम्नलिखित में से किसने राम सीता की आकृतियों से युक्त सिक्के चलाए थे? बताइए वह कौन सा शासक था जिसने राम और सीता की आकृतियों से युक्त सिक्के चलाए थे? ऑप्शन ए दिद्दा, या ऑप्शन बी अकबर, या ऑप्शन सी मोहम्मद गौरी, या ऑप्शन डी शिवाजी। तो अकबर के द्वारा राम सीता की आकृतियों से युक्त सिक्के चलाए गए थे। तो प्रश्न संख्या 134 का ऑप्शन बी सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? ऑप्शन ए अकबर, या option B Aurangzeb, option C Shahjahan, या ऑप्शन डी जहांगीर। तो जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? औरंगजेब को। औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है। तो प्रश्न संख्या 135 का ऑप्शन बी सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं।
136 सुप्रसिद्ध कृति तबकाते अकबरी की रचना किसने की थी? आपको बताना है कि सुप्रसिद्ध कृति एक पुस्तक है तबकाते अकबरी की रचना किसने की थी? ऑप्शन ए निजामुद्दीन अहमद, या ऑप्शन बी बदायूनी, या ऑप्शन सी अबुल फजल, या ऑप्शन डी ख्वांद मीर। आपको बताना है कि तबकाते अकबरी की रचना किसने किया? तो तबकाते अकबरी निजामुद्दीन अहमद ने लिखा। किसने लिखा? निजामुद्दीन अहमद ने। तो प्रश्न संख्या 136 का ऑप्शन ए सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अकबर के राज्यकाल में भूमि जिसे प्रतिवर्ष जोतते थे और कभी परती नहीं छोड़ते थे वह क्या कहलाती थी? आपको बताना है कि अकबर के राज्यकाल में भूमि जिसे प्रतिवर्ष जोता जाता था और कभी परती नहीं छोड़ा जाता था उसे क्या कहा जाता था? ऑप्शन ए पोलज, या ऑप्शन बी परीति, या ऑप्शन सी चाचर, या ऑप्शन डी बंजर। तो अकबर के राज्यकाल में भूमि जिसे प्रतिवर्ष जोतते थे और कभी परती नहीं छोड़ते थे उसे पोल आ, पोलज के नाम से जाना जाता था। पोलज याद रखिएगा, ऑप्शन ए सही है। चलिए प्रश्न संख्या 138 का उत्तर बताना है। निम्न में से कौन नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था? नूरजहां के गुट का सदस्य इनमें से कौन नहीं था? Option A Jahangir, option B Ghiyas Beg, या ऑप्शन सी आसफ खां, या ऑप्शन डी खुर्रम। तो आपको बताना है कि नूरजहां गुट का सदस्य इनमें से कौन नहीं था? तो नूरजहां के गुट का सदस्य जहांगीर स्वयं नहीं थे, याद रखना है। नूरजहां गुट के सदस्य जहांगीर स्वयं नहीं थे। चलिए प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस का उत्तर बताना है, 139। किस मुगल बादशाह ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की आज्ञा दिया था? आपको बताना है कि किस मुगल बादशाह ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की आज्ञा दी थी। ऑप्शन ए जहांगीर, या ऑप्शन बी शाहजहां, या ऑप्शन सी फर्रुखसियर, या ऑप्शन डी बहादुर शाह द्वितीय। तो आप बताना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की आज्ञा किसने दिया था? तो जहांगीर ने, जहांगीर ने दिया था, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न संख्या 140 का उत्तर आपको बताना है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अमृतसर स्वर्ण मंदिर निर्माण हेतु भूमि अनुदान में दी थी? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अमृतसर स्वर्ण मंदिर निर्माण हेतु भूमि अनुदान में दी थी? ऑप्शन ए औरंगजेब, या ऑप्शन बी शाहजहां, या ऑप्शन सी जहांगीर, या ऑप्शन डी अकबर ने। तो अकबर ने अमृतसर स्वर्ण मंदिर के निर्माण में 500 बीघा जमीन दान दिया था, याद रखिएगा 500 बीघा जमीन दान किए थे, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर 141 का उत्तर बताना है आपको। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए अकबर का मकबरा सिकंदरा में, या ऑप्शन बी जहांगीर का मकबरा शहादरा में, या ऑप्शन सी शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है, या ऑप्शन डी शेख निजामुद्दीन औलिया का मकबरा अजमेर में है। तो आपको याद होना चाहिए कि अकबर का मकबरा सिकंदरा अर्थात आगरा में है, ये सही है। जहांगीर का मकबरा शहादरा में है, शहादरा कहाँ है? लाहौर में। ऑप्शन सी देख लेते हैं, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ है? तो फतेहपुर सीकरी में है जो आगरा में है। चलिए ऑप्शन डी देख लेते हैं, शेख निजामुद्दीन औलिया का मकबरा दिल्ली में है, कहाँ है? दिल्ली में है, तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती होना चाहिए था। चलिए प्रश्न संख्या 141 का ऑप्शन डी सही है। चलिए अगला देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 142, निम्नलिखित में से किसके सम्मान में शाहजहां ने आगरा किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था? बताना है आपको किसके सम्मान में शाहजहां ने आगरा किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। ऑप्शन ए जहांगीर, या ऑप्शन बी जहांआरा, या ऑप्शन सी मुमताज महल, या ऑप्शन डी आसफ खां। तो बताना है कि किसके सम्मान में शाहजहां ने आगरा किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। तो शाहजहां ने जहां आरा, याद रखिएगा, जहां आरा के सम्मान में, जहां आरा के सम्मान में आगरा किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। तो प्रश्न संख्या 142 का ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अकबर के शासनकाल से संबंध प्रसिद्ध व्यक्ति हरिवंश मुकुंद तथा दासवंत क्या थे? तो हरिवंश मुकुंद और दासवंत के बारे में बताना है। ऑप्शन ए वस्तु शिल्पी थे, या ऑप्शन बी चित्रकार थे, या ऑप्शन सी योद्धा थे, या ऑप्शन डी लेखक थे। तो अकबर के शासनकाल से संबंध प्रसिद्ध व्यक्ति हरिवंश मुकुंद तथा दसवंत ये चित्रकार थे, प्रसिद्ध चित्रकार थे। तो प्रश्न संख्या एक का ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, ख्वाजा अब्दुल समद किसके दरबार का चित्रकार था? ख्वाजा अब्दुल समद किसके दरबार का चित्रकार था? ऑप्शन ए बाबर, या ऑप्शन बी अकबर, या ऑप्शन सी जहांगीर, या ऑप्शन डी शाहजहां। ख्वाजा अब्दुल समद किसके दरबार का चित्रकार था? तो ख्वाजा अब्दुल समद यह जहांगीर के दरबार का प्रसिद्ध चित्रकार था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 145, राबिया उद दौरानी का मकबरा कहाँ बनाया गया है? राबिया उद दौरानी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन ए लाहौर में, या ऑप्शन बी दिल्ली में, या ऑप्शन सी औरंगाबाद में, या ऑप्शन डी गुलबर्गा में। तो राबिया उद दौरानी ये औरंगजेब की पत्नी थी जो फारस की राजकुमारी थी, और इनके याद में औरंगाबाद में औरंगजेब ने द्वितीय ताजमहल बनाया है, याद रखिएगा, जिसे बीबी का मकबरा कहते हैं। तो राबिया उद दौरानी का मकबरा औरंगाबाद में है, औरंगजेब ने बनवाया था, जिसे दूसरा ताजमहल कहा जाता है। चलिए प्रश्न संख्या 146 का उत्तर बताना है आपको।
प्रसिद्ध चित्रकार मंसूर किसके काल में था? प्रसिद्ध चित्रकार मंसूर किसके काल में था? ऑप्शन ए अकबर, या ऑप्शन बी जहांगीर, या ऑप्शन सी शाहजहां, या ऑप्शन डी हुमायूं। तो आपको बताना है कि मंसूर किसके काल का चित्रकार था। तो अब्दुल समद और मंसूर ये दोनों जहांगीर के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे। तो प्रश्न संख्या 146 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रूप चित्र अर्थात पोर्ट्रेट पेंटिंग किसके काल में विकसित हुई? रूप चित्र अर्थात जिसको अंग्रेजी में पोर्ट्रेट पेंटिंग कहते हैं, यह किसके काल में विकसित हुई? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan या ऑप्शन डी औरंगजेब। तो रूप चित्र पोर्ट्रेट पेंटिंग यह अकबर के काल में विकसित हुई थी, अकबर के। तो प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस का ऑप्शन ए सही है। चलिए अगला देख लेते हैं।